नमस्कार, मैं MUMBAI CRIME PAGE News से संपादक विनोद चौहान बोल रहा हूँ। और आज मैं इस हॉल में जो कवरेज के लिए जो मेरे बैक साइड में आप देख रहे हैं, कैमरा मैन एक बार दिखाइए ये सारे चेहरे, ये वो चेहरे हैं जो संगीत के अंदर अपने अपनी पहचान बनाने के लिए आज यहाँ सारे लोग इकट्ठा हुए हैं। इनके जो ऑर्गेनाइजर शायद उनका नाम है वाहे गुरु करके संगीत ऑर्गेनाइज है। और ये तमाम लोग आज संगीत के एक ऐसे माहौल में ले जाएंगे। मेरे MUMBAI CRIME PAGE के और अदर मुलुंड के और मुंबई के तमाम सारे दर्शक आज उस संगीत को सुनकर हकीकत में आज आपको वो सुकून जो मिलेगा। मैं इस पूरे प्रोग्राम के जो ऑर्गेनाइज है उन्हीं से इस प्रोग्राम के बारे में ये पूछूंगा ताकि जनता को भी ये पता चले कि ये ग्रुप बनाने के पीछे उनका क्या मकसद रहा। तो मैडम बताइए कि आप ये जो प्रोग्राम अपने आज यहाँ ऑर्गेनाइज़ किया है इसके पीछे आपका क्या सोच है? मैं चाहता हूँ कि आप जनता को ये सारी चीज़ बताएं।
थैंक यू सो मच, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और, अ, हमारे यहाँ छोटा सा फैमिली ग्रुप है एक्चुअली, Wahe Guru सिंगिंग ग्रुप, और ये हमारे तीन साल से मैं चला रही हूँ इसको। हमारे फाउंडर इंदरपाल गांधी जो मेरे फ्रेंड थे, वो कोरोना में हमको छोड़ के गए और उन्होंने, उन्होंने और मैंने मिलके शुरू किया था ये ग्रुप हमने कोरोना में। तो उसके बाद मैंने उसको टेक ओवर किया था, stage show, mini stage show, mini jamming show करके। और हर कोने से, बॉम्बे के हर कोने से मैंने सिंगर्स को इकट्ठा किया है। कांदिवली, बोरीवली, सायन, माटुंगा, इवन पूना से मेरे हर शो में आते हैं पूना से गाने के लिए, ख़ास हमारे ग्रुप के लिए। और हमारा मोटो यही है, खुश रहो, गाते रहो, मुस्कुराते रहो। Thank you.
तो जनता आपने देखा कि ये, ये प्रोग्राम की जो संचालिका उनका जो सोच, मैं साथ ही साथ तमाम जो भी यहाँ के सिंगर है उन लोगों को भी पूछूंगा कि ये संगीत के बारे में उनका अपनी क्या अच्छी राय है। मैं सबसे पहले आप ही से स्टार्ट करता हूँ। आप सबसे ज़्यादा हीरो तो आप ही दिख रहे हैं हमें। हिमांशु?
विनोद जी, इनकी खास बात है कि ये भी स्पेशल कैटेगरी हमारे आंख से नहीं, और जितने भी गाने गाते हैं विजन कम है,
हाँ हाँ।
विजन कम है,
और जितने भी गाने गाते हैं स्क्रीन सब कंठस्थ है उनको गाने।
बाय हार्ट।
तो जनता आपने देखा कि मैंने तो इनको अभी तो वैसे पहचाना नहीं, लेकिन ये इतने खूबसूरत है, बस मैंने यही कहा ये दिल से गाते हैं और अपनी आवाज़ लोगों के दिल तलक पहुंचाते हैं, ऐसा उनका कहना है। तो बताइए कि आप इस संगीत के बारे में आपकी क्या राय है?
बहुत अच्छी राय है। मैं, मैं ये कहना चाहता हूँ आप लोगों से कि मैं मानसी दीदी का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मेरे को ये मंच दिया। मैं रायपुर से आया हुआ हूँ और मैं पिछले पंद्रह सोलह सालों से इस फ़ील्ड में काम कर रहा हूँ।
मैं मैं चाहता हूँ कि आप है ना दो ऐसे लाइन है ना हमारी जनता के लिए ना गुनगुना के बताएँ ताकि आपकी आवाज़ उनके दिलों तक पहुँच जाए।
तुम जो मिल गए हो तो ये लगता है कि जहाँ मिल गया, कि जहाँ मिल गया। एक भटके हुए राही को कारवां मिल गया।
तो देखा जनता, एक भटके हुए राही को कारवा मिल गया। इसी कारवा को मैं आगे और लेते हुए मैं और तमाम जो भी सिंगर है उनसे भी पूछूँगा मैं। सबसे पहली बात, हम आज महिला दिवस के लिए मैं अपने MUMBAI CRIME PAGE के तरफ से सभी महिलाओं को मैं शुभेच्छा देना चाहता हूँ। और सबसे पहले मैम से ही पूछ लेते हैं कि संगीत के बारे में आपकी क्या राय है। आपकी स्माइल अच्छी है।
अरे बाप रे। Thank you. मैं मानसी से पाँच साल से जुड़ी हूँ और इंदरपाल जी जब थे, आज उनका बर्थडे है, तो उनको मेरे हमारे सबके तरफ से हैप्पी बर्थडे। अब तो वो है नहीं, बट मैं उनके घर भी जाके, हम पहले घर में ही ऐसे मस्ती टाइम पास करते थे, जैमिंग करते थे। उनकी डेथ के बाद धीरे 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 हमने ये स्टेज प्रोग्राम शुरू किया और मैं, मुझे नतनी पैदा हुई तब से ये फाउंडर ने मेरा नाम नानी रख दिया। मुझे बड़ा बूढ़ा सब, मुझे बच्चे भी नानी, सब नानी से ही बुलाते हैं। <laughs> तो मैं मानसी को thank you कहूँगी जो मुझे अच्छा नाम।
पर ये जगत नानी नहीं है, ये सिर्फ हमारे Wahe Guru ग्रुप की नानी है।
तो जिस तरह इस ग्रुप की नानी से आपको मैंने मुलाकात करा दी, तो आज के बाद MUMBAI CRIME PAGE भी आपको नानी के नाम से ही पहचाना जाएगा। तो मैं अगला, अगला एक और एक चेहरा जो मैं, मैं इस भीड़ के अंदर, इस भीड़ के अंदर सबसे जवान चेहरा है, आप लोग देखना दर्शक, वो, वो जवान चेहरा देखिए, वो सबसे लास्ट में चश्मे वाले जो हमारे सबसे जवान चेहरा, आइए आप आगे। <laughs> मैं संगीत के बारे में आपसे ये पूछना चाहता हूँ कि आप इतने जवान कैसे और उसका राज क्या है?
सर मेरे को ये पता नहीं कि दुख क्या होता है। खुशी तो मुझे पहले से ही थी, मानसी ने उसमें ऐड कर दिया। वो कहते हैं ना कि चाट मसाला डाल दिया, बस उसी हिसाब से मैं चलते रहा हूँ, हँसते रहता हूँ, हंसाते रहता हूँ और गुनगुनाते रहता हूँ। और ये मेरी पूरी जो टीम है ना, इन्होंने मुझे एक्चुअली, आपको मैं गा के सुनाऊँगा।
हाँ बोलिए बोलिए।
तेरे जैसा यार कहाँ कहाँ ऐसा याराना। और ये सब मेरे साथ गाएँगे अभी। याद करेगी दुनिया तेरा मेरा अफसाना, तेरे जैसा यार कहाँ कहाँ ऐसा याराना। विनोद जी थैंक यू.
तो देखा दर्शकों, अगर जब यारी की बात आती है तो इससे अच्छा यार कहाँ मिलेगा। मैं और एक एक चेहरा है जो और पीछे, मैं पीछे से पहले लेता हूँ ताकि फिर आगे वाले को भी मैं कवरेज कर लूँगा। एक और एक चेहरा जो सबसे ज़्यादा वो भी जवान है हमारे बीच में, आइए आप। आ, नहीं आपको दो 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 मिनट में तो आना पड़ेगा सर।
हमारे ग्रुप के अमिताभ बच्चन।
हाँ अच्छा, हाँ तो ये बताइए कि आप संगीत से कब जुड़े और संगीत के बारे में आप जनता को क्या बताना चाहते हैं?
बिल्कुल बचपन से जुड़ा हुआ हूँ और अब मुझे ये मंच मिला है कि मैं गा पा रहा हूँ अभी। काफ़ी कुछ ये मैडम ने भी मुझे सिखाया है, गाना किस तरह से गाता है, कैसे बिहेव करते हैं। And all the entire people is my family. I enjoy this.
और ये तमाम चेहरे के बीच में एक चेहरा मैं जो पर्सनली जानता हूँ, जिनको मैंने इसके पहले भी कवरेज में सुना हूँ, और वो चेहरा है हमारे सर का। तो सर आप आइए और बताइए कि आप संगीत के बारे में क्या कहना चाहते हैं।
संगीत के बारे में बस इतना ही कहना चाहूँगा कि संगीत जीवन है और जीवन में अगर संगीत हो तो कोई विपदा नहीं आती। इससे ज़्यादा मैं कुछ नहीं कह सकता। Thank you.
तो जनता आपने देखा संगीत के बारे में लोगों की कैसे कैसे राय है। संगीत एक ऐसी चीज़ है जो आपकी रूह को एक नया मोड़ देती है। मैंने पिछला एक और एक प्रोग्राम के अंदर जिनको मैंने बहुत अच्छे से सुना, और वो आवाज़ है हमारे नितेश भाई का। तो नितेश भाई आप आइए आगे। नितेश भाई की बहुत अच्छी आवाज़ है, पर्सनली मैंने सुना भी है उनको। आइए आपको इनको पकड़िए।
हाँ जी।
आप पीछे चले जाओ, आप पीछे चले जाओ।
जी सर।
नितेश भाई आप आ, संगीत के बारे में जनता को क्या बताना चाहते हैं और संगीत का महत्व बताइए आप।
संगीत का महत्व जीवन में इतना ही है जितना हम सांस लेते हैं। जितनी सांस की ज़रूरत है जीवन जीने के लिए, उतना ही एक संगीत प्रेमी को संगीत की ज़रूरत है। संगीत एक ऐसा माध्यम है, दिन भर में कितनी भी थकान, कितने भी तनाव में आप अगर घर में पहुँचते हो, ज़्यादा नहीं एक आधा घंटा अपनी हॉबी को, संगीत को अगर अपनाते हो, अपने जीवन में धारण कर लेते हो, आधा घंटा कोई भी गीत गुनगुना लो, पूरे दिन की थकान उतर जाती है। और जहाँ तक मैं समझता हूँ कि जितने गीतकार है, फनकार है, जितने भी, उनके बारे में किसी एक ने ख्याल अपना व्यक्त किया था कि गाते रहो, गुनगुनाते रहो, हँसते रहो, हंसाते रहो।
मुस्कुराओ और मुस्कुरा रह, मुस्कुराते रहो। हमें क्या है, दुनिया एक दिन तुमको ही पागल कहेगी। तो मैंने उनको ऐसे ही सवाल पूछ लिया कि ये किस तरह का आपका जुमला है कि दुनिया पागल कहेगी। तो बोलते हैं रास्ते में राह फिरते चलते किसी भी इंसान को खड़ा करके पूछो कि भाई ये दस आदमी है, इसका मनोरंजन कर पाएगा? बोलता है एक पागल ही होता है जो पूरे ऑडियंस का मनोरंजन करता है। इसीलिए कलाकार को हमेशा पागल के दर्जा दिया गया है। और ये पागल लोग ही है जो आम जनता को खुश रखते हैं, हंसाने का काम करते हैं। तो मैं इतना ही कहूँगा, संगीत है तो हम है। Thank you sir.
तो सुना जनता आपने, आज पहली बार नीतीश भाई ने ये जनता को बताया कि पागल ये शब्दों का मीनिंग क्या होता है। मैं एक और एक चेहरा है जो।